हेलो गाइस, चलो बनाते हैं Paneer makhani pizza. तीन टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे हम। हम यहाँ पे पहले बना रहे हैं मखनी सॉस, उसमें हम थोड़ा जीरा ऐड करेंगे, दो onion finely chopped, ginger, garlic और तीन मिर्ची ली थी मैंने और दो रेड ड्राई मिर्ची ली थी। और मैंने यहाँ पे two two three tomato use किया है। थोड़ा सॉल्ट ऐड कर दिया, थोड़ा पानी ऐड कर दिया, कवर होके इसको कुक होने देंगे। साइड में हम बना देते हैं हमारा पनीर। पनीर बनाने के लिए हम लेके बटर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, गरम मसाला, आमचूर पाउडर, थोड़ी कस्तूरी मेथी एंड यहाँ पे रॉक सॉल्ट लिया है मैंने। और मैंने थोड़ा ले लिया है क्यूमिन पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे और उसको अच्छे से मिक्स होने देंगे। एक बार मिक्स हो जाए उसके बाद हम उसमें ऐड कर देंगे धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। अब हमारा ग्रेवी सूख गया है तो हम इसको पेस्ट बना देंगे चॉपर में। देखो एकदम अच्छे से पेस्ट बन गया है। अब वही पेस्ट को हम थोड़ा गैस पे बटर, धनिया पाउडर और रेड चिली पाउडर में मिक्स कर देंगे और थोड़ा इसको कुक होने देंगे। ये मैंने यहाँ पे गरम मसाला और कस्तूरी मेथी ऐड कर दिया है। अब पिज़्ज़ा बेस को हम दोनों साइड से बटर लगा लेंगे। इससे क्या होता है, पिज़्ज़ा बहुत क्रिस्प बनता है। अब जो हमने पेस्ट रेडी किया था उसमें थोड़ा चीज़ ऐड कर देंगे। अगर आपके पास चीज़ स्प्रेड है तो आप वो भी ऐड कर सकते हो। इसको अच्छे से पिज़्ज़ा पे स्प्रेड कर दे। इसके बाद आप कोई भी वेजिटेबल आपके पास हो, आपके कोई भी फेवरेट वेजिटेबल, उसको आप टॉप कर सकते हो। मेरे पास यहाँ पे सिर्फ दो वेजिटेबल थे तो मैंने वही ऐड कर दिया। इसके बाद जो हमने पनीर मैरिनेट करके रेडी रखा था उसको हम इसके ऊपर टॉप कर देंगे और इसमें हम ऐड करेंगे बहुत सारा चीज़। चीज़ ऐड करने के बाद मैं इसको तवे पे अराउंड टेन मिनट्स तक कुक करूँगा ढक के, जब तक पूरा चीज़ मेल्ट नहीं हो जाता है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये हमारा पिज़्ज़ा कितना delicious लग रहा है। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अच्छी लगी तो कमेंट करें। Thank you.